YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और इसी बीच बड़ी खबर himachal प्रदेश से, जहां पर मौसम का जो है वो बिगड़ा है। कई जगहों पर, कई शहरों में himachal प्रदेश के नालागढ़ में तूफान की खबर के बाद बीबीएन प्रशासन अलर्ट हो गया है। इसके साथ ही आपको बता दें कि क्षेत्र का मौसम खराब होने लगा है और मौसम जो है himachal प्रदेश के कई शहरों का बिगड़ा है। इसके साथ ही निजी स्कूलों की छुट्टियों का ऐलान भी किया गया है बिगड़ते मौसम को देखते हुए। इसके साथ ही आपको बता दें कि यहाँ पर नालागढ़ के दर्जनों गांवों की बिजली भी गुल हो गई है। बिगड़े मौसम के कारण जो है बिजली भी यहाँ पर बाधित हुई है, बिजली सप्लाई भी। तूफान की खबर के बाद बीबीएन प्रशासन जो है वो अब अलर्ट हो गया है। कई निजी स्कूलों की छुट्टी भी कर दी गई है क्योंकि तूफान का अलर्ट जारी किया गया है। ऐसे में आपको बता दें कि मौसम जो है नालागढ़ में बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है और साथ ही कई इलाकों में बिजली भी गुल हो गई है। बिगड़ते मौसम की वजह से बिजली गुल हो गई है। साथ ही कई स्थानों पर भारी बारिश और तेज हवाएं भी चल रही हैं। मौसम ने करवट बदली है और साथ ही तूफान और बारिश का अलर्ट जिस तरह से पहले ही मौसम विभाग की ओर से जारी किया गया था, तो इसी अलर्ट के चलते आज भी मौसम जो है खराब नजर आ रहा है और साथ ही कई निजी स्कूलों की छुट्टी का भी ऐलान आज himachal प्रदेश में किया गया है। खबर आप ले रहे हो नालागढ़ लिख के स्पेशल और उसमें फोन जुड़वाओगे आप चंडीगढ़ से, तो फिर हरियाणा himachal himachal प्रदेश लिखो ना सब चीजें। तो मौसम जो है वो बिगड़ा है एक बार फिर से। मौसम विभाग ने हालांकि इसको लेकर पहले ही अलर्ट जारी किया था, 7-8 मई का जो है मौसम विभाग ने पहले ही 7 और 8 मई को लेकर अलर्ट जारी किया था, जिसके बाद में मौसम जो है वो आ, उसने अब करवट बदली है। ऐसे में आपको बता दें कि himachal प्रदेश में एक और जहां himachal प्रदेश में भी मौसम ने करवट बदली है, तो वहीं पर हरियाणा, चंडीगढ़ जो है समेत उत्तर भारत में जो है मौसम का रुख बदला हुआ नजर आ रहा है। तो राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भी देर रात धूल भरी आंधी तूफान ने दस्तक दी, जिससे तापमान में कुछ गिरावट भी आई। सफदरजंग वेधशाला के एक अधिकारी ने कहा कि 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तूफान रात करीब ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर दिल्ली पहुंचा। मौसम विभाग ने रात आठ बजकर तिरपन मिनट पर चेतावनी संदेश जारी किया था कि दिल्ली एनसीआर में अगले 3-4 घंटे में बारिश और धूल भरा आंधी तूफान आने की संभावना है। दिल्ली सहित पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम एवं त्रिपुरा और साथ ही बिहार और दक्षिण में कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल के दूर दराज के हिस्सों में भी तूफान और बारिश का अनुमान मौसम विभाग ने जताया था।
और हमारे साथ हमारे संवाददाता कुमार रमेश चंडीगढ़ में मौसम विभाग कार्यालय के बाहर से लाइव जुड़ गए हैं। कुमार रमेश, मौसम ने करवट बदली है, ऐसे में हालाँकि जिस तरह से अनुमान मौसम विभाग ने पहले ही जारी किया था, अभी जो है अगले कितने समय तक इसी तरह से मौसम जो है बदला हुआ रहेगा?
देखिए, मौसम जो बदलने की बात है वो उसका ज्यादातर असर जो है वो himachal में देखा जा रहा है। himachal में मौसम ने जो बदल जो बदलाव दिखाया उसकी वजह से जो तेज हवाएँ चली उससे बिजली प्रभावित हुई और काफी जगह बारिशें भी हो रही हैं। अगर हम बात करें चंडीगढ़ की तो चंडीगढ़ में धूप निकली हुई है और कभी कभार थोड़े से बादल छाए रहते हैं।
हम्म।
मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि वो आपको दिखाएंगे आसमान का नजारा। आप देखिए किस कदर अभी जो है बादल छाए हुए हैं आसमान में, पेड़, पेड़ों पे हल्की हल्की सी हवा चल रही है, कोई बहुत तेज आंधी नहीं है। जिस प्रकार का मौसम विभाग ने कहा था कि यहाँ पे हल्की हवाएं चल सकती हैं और पानी और बौछार भी हो सकती है बारिश में, लेकिन अभी इस प्रकार की कोई धूल भरी आंधी और बड़ी तेज हवाएं चलना या थंडर स्टॉर्म जैसी कोई बात अभी सामने नहीं आई थी। और मौसम विभाग ने कहा कि लगभग सामान्य रहेगा, लेकिन राजस्थान के कुछ साथ लगते इलाके में, हरियाणा के, वहां पर जो है रेतीली जो मिट्टी होती है उसके साथ जो आंधी हवाएं चलेंगी वो थोड़ा बहुत नुकसान पहुंचा सकती है। himachal में मौसम जो है वो थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है। हरियाणा में अगर बात करें तो अमूमन रात को जो तेज हवाएं चली थी उनसे थोड़ी सी बिजली की आपूर्ति में नुकसान हुआ, कहीं कहीं बारिश भी हुई है। और लेकिन अमूमन अगर बात करें पूरे हरियाणा में तो लगभग मौसम खुशगवार रहा। और अभी स्थिति यह है कि कहीं कहीं बादल छाए हुए हैं, कहीं थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है, लेकिन इतना पैनिक होने वाली कोई स्थिति नहीं है। फिर भी मौसम विभाग ने पूरा अलर्टनेस बनाया हुआ है और वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि जब भी कहीं कुछ ऐसी सूचना होगी तो चार घंटे पहले ही सरकार को alert कर दिया जाएगा कि स्थिति क्या होने वाली है।
जी कुमार रमेश, क्योंकि आप मौसम विभाग कार्यालय के बाहर से खड़े हैं, आपकी बात मौसम वैज्ञानिकों से भी हुई होगी, तो ऐसे में उनकी ओर से क्या कहा जा रहा है? क्या तूफान जो है वो यहाँ से अब टल गया है? अगर चंडीगढ़ हरियाणा की बात कर लें, हालाँकि कुछ इलाकों में आपने बताया राजस्थान से लगते इलाकों में जो है तूफान अभी भी है, तेज आंधी जो है वो चल सकती है, क्या खतरा जो है वो टलता हुआ नजर आ रहा है अब तूफान का?
देखिए, उन्होंने कहा कि इतनी आ, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हाँ, थोड़ी सी सामान्य घटना से हल्का सा असामान्य सिस्टम है और आ, जो हवाएं चलेंगी उन हवाओं से थोड़ा सा जो मिट्टी वाले इलाके हैं, जैसे जो रेतीले इलाके हैं, वहां पर थोड़ी सी धूल भरी आंधी चल सकती है।
हम्म।
जो रात को संभावित था उसमें भी कल मौसम विभाग के वैज्ञानिकों ने बताया था कि ज्यादा बहुत स्थिति कोई खराब होने वाली नहीं है, बारिश होगी थोड़ी सी और तेज हवाएं चलेंगी, लेकिन स्थिति वही रही जो उन्होंने अनुमानित किया था। और अभी भी उन्होंने कहा कि कई कई छुटपुट इलाकों में बारिश हो सकती है, थोड़ी सी तेज हवाएं चल सकती हैं, पर इसमें चिंता स्थिति वाली कोई बात नहीं है कि आप इसके लिए चिंतित हो कि बहुत तेज आंधी आने वाली है और सब कुछ तहस नहस हो जाएगा, ऐसी स्थिति नहीं है। लेकिन फिर भी सरकार को पता है कि alert रहने में ही भलाई है। उन्होंने इसीलिए डिजास्टर मैनेजमेंट को बिल्कुल तैयार रहने के लिए कहा है और साथ ही जो स्थानीय निकाय विभाग है उसके अंदर आने वाले जो एम्बुलेंस सेवाएँ हैं और दूसरी जो फायर ब्रिगेड की सेवाएँ हैं उन सभी को तैयार रहने के लिए बोला है कि वो alert पे रहें और साथ ही उनकी सबकी छुट्टियाँ, जैसे कि कल हमने बताया था कि छुट्टियाँ भी रद्द कर दी गई, तो प्रशासन की ओर से पूरी तैयारी है।
जी
लेकिन मौसम विभाग ने कहा है कि जो मौसम होगा वो थोड़ा सा सामान्य से हल्का सा चेंज होगा, बाकी सब मौसम ठीक है।
जी, अब साथ ही इसके साथ ही कुमार रमेश, क्योंकि अभी हाल ही में इससे पहले भी जो है भयंकर आंधी तूफान देखा गया था और दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में उसका जो है काफी बड़ा प्रभाव भी दिखा, काफी नुकसान जो है उत्तर प्रदेश और राजस्थान में भी देखने को मिला। क्या अभी एक बार फिर से तूफान जो है वापस आ सकता है कुछ दिनों बाद में? क्या कुछ कहा जा रहा है इसको लेकर मौसम वैज्ञानिकों की ओर से?
देखिए, डिपेंड करता है कि अमूमन जो हवाएँ हैं वो पश्चिमी छोर से चलती हैं और पूर्वी छोर तक आती हैं और डिपेंड करता है कि मौसम में जो तापमान है वो कितना जो है गर्मशील पैदा होती है और तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन के साथ जो है फिर स्थिति बनती है कि बारिश और तेज हवाओं का क्या असर होगा। अभी फिलहाल के दिनों में मौसम लगभग ठीक रहने की उम्मीद है और अभी जिस तरह की मई का मौसम चल रहा है उसके बाद जून आएगा, जुलाई आएगा, तो जून के संभावित अमूमन माना जाता है कि मानसून सत्र के आसपास होता है और मानसून आने वाला होता है तो उस समय बारिश की पूरी उम्मीद होती है। और इस बार पहले भी मौसम विभाग ने कहा कि सामान्य से अधिक वर्षा भी होगी, तो इन चीजों को लेकर के ये माना जा रहा है कि थोड़ा सा मौसम पिछले वर्ष के मुकाबले इस बार ठीक रहेगा।
हम्म
और ये भी कहा गया है कि इस बार बारिश भी अच्छी है और फिलहाल जो मौसम के बारे में जो जानकारी मौसम विभाग के द्वारा दी गई है कि कुछ हवाएँ चल सकती हैं, लेकिन इतनी चिंतित होने वाली कोई स्थिति नहीं है कि सरकारों को बहुत ज्यादा चिंतित, लेकिन फिर भी alert रहने की बात है, इसलिए सरकारें अपनी तरफ से alert के लिए सारा कुछ सिस्टम कर रही है।
जी, तो इसके साथ ही कहीं ना कहीं अब माना जाए कि जो खतरा था वो तो टल गया है और साथ ही सामान्य जो है इसे अब बताया जा रहा है मौसम विभाग की ओर से।
देखिए, मौसम विभाग की ओर से इसको सामान्य बताया जा रहा है, लेकिन प्रशासन की ओर से आ, उनका कहना है कि फिर भी उन्होंने दो दिन की छुट्टी घोषित की और उनके लिए अलर्टनेस बहुत जरूरी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार हवाएँ तेज चली और तूफान आया, वहां पर कई लोगों की जानें चली गई, तो सरकार इस प्रकार की कोई भी स्थिति पैदा नहीं करना चाहती, इसलिए सरकार चाहती है कि सब कुछ सिस्टम में रहे, इसीलिए उन्होंने सब कुछ तैयारी की। और रही बात मौसम विभाग की, तो मौसम विभाग ने साफ तौर पर कहा कि मौसम थोड़ा सामान्य से हल्का सा असामान्य होगा, लेकिन इतनी कोई चिंतित यानी कि पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। आज भी उन्होंने बताया कि मौसम ठीक है अमूमन और इसमें कोई बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है। हाँ, थोड़ी सी बारिश भी हो सकती है और शाम को हो सकता है थोड़ी हवाएँ चलें, लेकिन इतनी ज्यादा नहीं है कि बहुत ज्यादा कोई धूल भरी आंधी तूफान और दोस्तों मूसलाधार बारिश आएगी, ऐसा कुछ नहीं है।
जी कुमार रमेश, क्योंकि आप चंडीगढ़ में हैं तो ऐसे में क्या चंडीगढ़ में अभी बारिश की संभावना नजर आ रही है?
देखिए, अगर हम बात करें चंडीगढ़ की तो अभी बादल जरूर थोड़े से छाए हुए हैं, लेकिन धूप भी निकली हुई है और हल्की हल्की सी हवाएं चल रही हैं। जब ये हवाएं बिल्कुल थम सी जाती हैं और बिल्कुल मध्यम हो जाती हैं तो उसके बाद जो टेम्परेचर है वो जो टेम्परेचर अपना प्रभाव बढ़ाता है तो उसके बाद जो बारिश की संभावनाएं बढ़ती हैं।
हम्म।
लेकिन बादल जो छाए हुए हैं उससे साफ अंदाजा लगता है कि बारिश आ सकती है, लेकिन कितनी आएगी और किस मूसलाधार होगी या नहीं होगी ये अभी जल्दबाजी होगी, लेकिन ये माना जा रहा है कि रात तक शायद बारिश आ जाए।
जी चलिए, बहुत शुक्रिया कुमार रमेश तमाम जानकारी के लिए। रात तक शायद बारिश आ जाए चंडीगढ़ में भी, ये अनुमान अभी लगाया जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही अभी जो खतरा था तूफान का, जिस तरह से alert जारी किया गया था, हालांकि मौसम विभाग की ओर से अब इसको सामान्य बताया जा रहा है और खतरा जो है वो लगभग टल गया है। इसके साथ ही Khabrain Abhi Tak भी सभी से यहाँ पर, क्योंकि मौसम विभाग ने alert जारी किया था, इसी को लेकर सभी को जो है Khabrain Abhi Tak भी सचेत रहने के जो है यहाँ पर गुजारिश करता है कि सभी जो है, हालांकि तूफान का खतरा अभी भले ही टल गया हो, लेकिन साथ ही अनुमान यही कि शाम तक जो है तूफान जो है एक बार फिर से अपना रूप दिखा भी सकता है, तो ऐसे में सभी को सचेत रहने की बेहद जरूरत है।